Hello friends, welcome to Safalta Mantra. दोस्तों UPTET और SUPERTET की चैप्टर वाइज क्लासेस में आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। और उसके पहले दोस्तों एक आपको बहुत बड़ी खुशखबरी देनी है और इसी को सोचकर आप लोग आज से ही अपने पूरे मन से तैयारी में लग जाइए। तो कल जैसा कि आप सभी को पता है उनहत्तर हज़ार भर्ती की सुनवाई हुई, उसमें बताया गया कि इक्यावन हज़ार पदों की एक वैकेंसी और आने वाली है। तो दोस्तों आप लोग बहुत अच्छे ढंग से लग जाइए, इक्यावन हज़ार पदों के लिए वैकेंसी आ रही है और जहाँ तक कि सुनने में आया है शिक्षा मित्रों को भी इसमें मौका मिल सकता है, लेकिन ये कोर्ट डिसाइड करेगी मौका मिलेगा या नहीं। लेकिन इतना पक्का है कि इक्यावन हज़ार पदों की भर्ती हंड्रेड परसेंट आएगी जैसे ही आपकी उनहत्तर हज़ार भर्ती पूरी होगी। तो मान के चलिए कि दिसंबर जनवरी की तरफ आप लोगों को एक और बहुत सुनहरा मौका मिलने वाला है। इसके लिए आप लोग आज से ही अपनी पूरी हंड्रेड परसेंट तैयारी में लग जाइए और कोई भी सब्जेक्ट में कोई भी डाउट हो तो आप लोग ज़रूर पूछेगा। सभी सब्जेक्ट की आपकी चैप्टर वाइज क्लासेज एक एक करके ला रहे हैं, आप लोग अच्छे मन से अपनी पूरी तैयारी करिए। आज हमारा बाल विकास का चैप्टर फाइव है, चार चैप्टर्स करा चुके हैं और इसमें आप लोगों को पियाजे, कोहलबर्ग, वाइगोत्स्की के सिद्धांत पढ़ाए जाएंगे। आज की क्लास में सिर्फ आपको जीन पियाजे का सिद्धांत पढ़ाएंगे, क्योंकि थोड़ा बड़ा सिद्धांत है, अच्छे से आप लोग समझेंगे तो ही अच्छा रहेगा, क्योंकि बहुत इंपॉर्टेंट है, जरूर क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो सबसे पहले हम लोग बढ़ते हैं जीन पियाजे के संज्ञानात्मक विकास के सिद्धांत पर। संज्ञानात्मक विकास का सिद्धांत यानी कि कॉग्निटिव थ्योरी ऑफ डेवलपमेंट, ये दिया किसने था? तो ये दिया था जीन पियाजे ने। अब पहले बात करते हैं जीन पियाजे के बारे में। तो दोस्तों जीन पियाजे स्विट्जरलैंड के मनोवैज्ञानिक थे। कहाँ के थे? स्विट्जरलैंड के। UPTET में ये भी पूछ दिया जाता है, ये मत सोचिएगा कि ये क्यों पढ़ाया जा रहा है, ये तो नहीं आने वाला है, तो ये भी आ सकता है। दूसरा पॉइंट है, पियाजे ने बालकों की बुद्धि के विकास को जानने के लिए अपने बच्चों को खोज का विषय बनाया, यानी कि ऐसे कौन से मनोवैज्ञानिक हैं जिन्होंने अपने बच्चों पर ही प्रयोग करके संज्ञानात्मक विकास का सिद्धांत ढूंढा या कोई भी सिद्धांत ढूंढा, तो आपका सही आंसर हो जाएगा जीन पियाजे। इन्होंने अपने बालकों की बुद्धि का विकास जानने के लिए किस पर ये इन्होंने बालकों के विकास बुद्धि का विकास जानने के लिए अपने ही बच्चों पर प्रयोग किया था, याद रखिएगा। अगला पॉइंट है, इस सिद्धांत के परिणाम स्वरूप जिन विचारों का प्रतिपादन किया उन्हें पियाजे ने मानसिक या संज्ञानात्मक विकास के सिद्धांत का नाम दे दिया। यानी कि इस सिद्धांत को नाम क्या दिया गया? संज्ञानात्मक विकास का सिद्धांत। इसे बौद्धिक सिद्धांत भी कहा जाता है, इसे मानसिक सिद्धांत भी कहा जाता है। क्यों कहा जाता है? क्योंकि यह पूर्णतः बुद्धि पर आधारित सिद्धांत है, बुद्धि के विकास पर आधारित सिद्धांत है, जो कि जीन पियाजे ने दिया था। स्विट्जरलैंड के मनोवैज्ञानिक थे और इन्होंने अपने बालकों पर ही अपना खोज का विषय बनाते हुए परीक्षण किया था, याद रखिएगा। उसी के आधार पर इन्होंने सिद्धांत दिया। तो चलिए आगे बढ़ते हैं, जीन पियाजे के इस सिद्धांत के अंतर्गत क्या है। तो कुछ इंपॉर्टेंट आपको पॉइंट्स पढ़ाए जाएंगे जो इसमें इसके अंतर्गत आते हैं और एग्जाम में पूछे गए हैं। अभी बचे हुए पॉइंट्स को आपको आगे जो प्रैक्टिस सेट देंगे उसमें कवर करा दिया जाएगा। तो संज्ञानात्मक विकास से तात्पर्य, बच्चों के सीखने और सूचनाएं एकत्रित करने से है। यानी कि बौद्धिक क्षमता, यानी कि मानसिक क्षमता, यानी कि बालक किस प्रकार से सीख रहा है, उसकी सीखने की क्षमता किस प्रकार की है, वो सूचनाओं को, इन्फॉर्मेशन को कैसे एकत्र कर पा रहा है, कैसे वो चीज़ों को समझ पा रहा है, जितनी भी चीज़ें इस पर आधारित हैं और आपकी बुद्धि से जुड़ी हुई हैं, वो सब कुछ आपकी जीन पियाजे के संज्ञानात्मक विकास के सिद्धांत के अंतर्गत आएंगी, याद रखिएगा। अगला पॉइंट है समावेशन। तो दोस्तों समावेशन क्या वह प्रक्रिया जिसके द्वारा संज्ञानात्मक संरचना को संशोधित किया जाता है, यानी कि समावेशन एक ऐसी प्रक्रिया है जिसके द्वारा संज्ञानात्मक संरचना, जो हमारी कॉग्निटिव डेवलपमेंट की थ्योरी है, उसे संशोधित किया जा सकता है। यानी कि समावेशन का मतलब सीधे शब्दों में कहें तो जो हम डाटा एकत्रित करते हैं, जो भी हम सीखते हैं, उसमें जब हम कोई संशोधन कर दें, कोई परिवर्तन कर दें, तो वो आपका समावेशन कहलाता है, याद रखिएगा। जीन पियाजे ने अपने सिद्धांत में, संज्ञानात्मक विकास के सिद्धांत में चार अवस्थाएं बताई थीं। संज्ञानात्मक विकास को चार अवस्थाओं में विभाजित किया था। चारों के नाम आपको बहुत अच्छे से याद रखने हैं, हंड्रेड परसेंट आपका एक क्वेश्चन यहीं से बनेगा, चाहे आपका SUPERTET का पेपर हो या UPTET का हो या फिर सीटेट का हो, एक क्वेश्चन तो आपका जरूर यहाँ से पूछा ही जाता है। तो क्या हो गया, इंद्रिय जनित गामक अवस्था। क्या कहा गया इसको, इंद्रिय जनित गामक अवस्था। इसका दूसरा नाम लिया जाए तो दोस्तों सेंसोरी मोटर अवस्था के नाम से भी जाना जाता है। जन्म से दो वर्ष का इसका काल भी याद रखना है आपको, जन्म से दो वर्ष पहली अवस्था है इंद्रिय जनित गामक अवस्था। दूसरे नंबर पर पहुंचते हैं पूर्व संक्रियात्मक अवस्था। दूसरे नंबर पर कौन सी आती है, पूर्व संक्रियात्मक अवस्था। दो वर्ष से लेकर के सात वर्ष तक की अवस्था को इसके अंतर्गत रखा जाता है। नंबर तीन पर पहुंचेंगे तो मूर्त संक्रियात्मक अवस्था, ये आपकी सात वर्ष से ग्यारह वर्ष तक की अवस्था है। और इसके बाद अंत में आती है औपचारिक संक्रियात्मक या फिर अमूर्त संक्रियात्मक अवस्था, जो कि ग्यारह वर्ष के ऊपर की अवस्था कहलाती है। पहले सिर्फ नाम याद रखिए, फिर इनके अंतर्गत क्या क्या इंपॉर्टेंट है सिर्फ उतना ही आपको पढ़ाएंगे जो एग्जाम में पूछा जा सकता है। बाकी एक अलग से क्लास आपके लिए ले आएंगे जिसमें सिर्फ आपका सिद्धांत, इसके जितने भी पॉइंट बाई पॉइंट होंगे, वो जितने भी क्वेश्चन बनेंगे वो सब कुछ लेकर आएंगे। अगर आप लोग बताएंगे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताइएगा कि आप लोग चाहते हैं क्लास, तो आपको जरूर मिलेगी। तो इस सिद्धांत के अंतर्गत क्या प्रभाव पड़ा पहले ये समझ लीजिए। तो जीन पियाजे के इस सिद्धांत में क्या किया गया, संज्ञानात्मक या मानसिक विकास निरंतर चलने वाली प्रक्रिया है। ये जीन पियाजे ने इस सिद्धांत के आधार पर बताया था कि जो विकास है, जो बालक का मानसिक बुद्धि है, वो निरंतर चलने वाली प्रक्रिया और बालक हमेशा कुछ ना कुछ सीखता रहता है। अगला, शिक्षक को वाद विवाद प्रतियोगिता का आयोजन करते रहना चाहिए, इससे बालक में नवीन सोच और विचारों का निर्माण होता है। यानी कि परिचर्चा करते रहना चाहिए, वाद विवाद प्रतियोगिता करते रहना चाहिए। इसी प्रकार के अन्य विद्यालय में और खेल के मैदान में प्रयोग प्रतियोगिताएं करते रहना चाहिए। क्यों करते रहना चाहिए? क्योंकि इससे बालक में जो उसकी जो मेमोरी में चीज़ फीड है, जो उसकी मेमोरी में जानकारी फीड है उसमें नवीन जानकारी ऐड होती रहती है, संशोधन होता रहता है, विचारों का निर्माण होता रहता है, बालक में जिज्ञासा उत्पन्न होती रहती है, सभी चीज़ें इसके अंतर्गत आ जाती हैं, ये आपको समझना है। अगला, बालक की तार्किक क्षमता का विकास करना चाहिए। बालक की तार्किक क्षमता, रीजनिंग एबिलिटी भी इसी से सिद्धांत से बढ़ सकती है, ये इसके अंतर्गत बताया गया है। शिक्षकों को व्यवहारिक शिक्षा और प्रयोगात्मक शिक्षा पर बल देना चाहिए, यानी कि शिक्षा व्यवस्था कैसी होनी चाहिए, व्यवहारिक होनी चाहिए, यानी कि जो बालक के जीवन से संबंधित होनी चाहिए, जिसका बालक अपने आगामी जीवन में प्रयोग करके कुछ जीवन यापन के लिए कुछ कर सकता है, ऐसी होनी चाहिए। प्रयोगात्मक यानी कि प्रैक्टिकल होनी चाहिए, जिससे कि सीखा हुआ बालक के मन में बस जाए और वो उन चीज़ों को अच्छे से कभी ज़रूरत पड़ने पर प्रयोग कर सके, ना कि सिर्फ थ्योरेटिकल होनी चाहिए। ये दोनों पॉइंट आपको याद रखने जो कि इस सिद्धांत के शैक्षिक महत्व के अंतर्गत आते हैं। तो आपको नाम याद हो गए होंगे। इंद्रिय जनित प्रेरक अवस्था बताया था हमने, सेंसोरी मोटर इसका दूसरा नाम था, जन्म से दो वर्ष। फिर आता हमारा पूर्व संक्रियात्मक, दो वर्ष से सात वर्ष, इसके अंतर्गत आपको याद रखना है, यहाँ से क्वेश्चन बन सकता है। पूर्व प्रत्यात्मक काल कहा जाता है हमारा, दो वर्ष से चार वर्ष का काल पूर्व प्रत्यात्मक काल कहा जाता है। इसके बाद अंतःप्रज्ञ काल कहलाता है, अंतर्दर्शी चार वर्ष से लेकर के सात वर्ष तक का काल। ये दोनों आपके पूर्व संक्रियात्मक का विभाजन है, अलग अलग दिया गया है। इसमें बालक अंतर्दर्शी होता है, खुद से ज़्यादा संबंध रखता है। और इसके बाद आपका इंद्रिय जनित में इंद्रियों पर आधारित होता है, उसका पूर्ण रूप से विकास होता है, इंद्रियों पर आधारित होता है। उसे भूख लगने पर रोने लगता है, यानी कि इंद्रियों के आधार पर वो कार्य करता है, माता पिता का अनुकरण करता है और धीरे धीरे कोशिश करता है, जैसे चादर को पकड़ना, चादर पर को पकड़कर खिलौने को आगे बढ़ाना, इस प्रकार के कार्य करने लगता है। अगला आता हमारा मूर्त संक्रियात्मक अवस्था, सात वर्ष से ग्यारह वर्ष की अवस्था। इसमें बालक की थोड़ी थोड़ी मैथमेटिकल एबिलिटी आने लगती है, उसमें व्याकरण का ज्ञान होने लगता है सात वर्ष से ग्यारह तक का। और ठोस यानी कि जो चीज़ उसके सामने प्रत्यक्ष रूप से है उन चीज़ों का वह पूर्ण रूप से वर्णन भी करने लगता है, वो चीज़ों को बताने लगता है। हालांकि अपने मन से नहीं बता सकता, लेकिन जो चीज़ उसने अपनी आंखों से देखी है उन चीज़ों का पूर्णतः वर्णन कर सकता है। अंत में आता है हमारा अमूर्त संक्रियात्मक अवस्था या फिर औपचारिक संक्रियात्मक अवस्था, ग्यारह से पंद्रह वर्ष की अवस्था। इसमें बालक का मानसिक विकास हो जाता है, उसकी संवेगात्मक शक्तियां आ जाती हैं उसमें, और वो अपने हिसाब से जीवन जीने लगता है, किस प्रकार की स्थिति में क्या उसको करना है ये चीज़ें समझने लगता है, रीजनिंग एबिलिटी आ जाती है, गणितीय प्रश्नों को पूर्ण रूप से हल करने लगता है, जहां जिस चीज़ की आवश्यकता है उसके बारे में भी पूर्ण पूर्ण रूप से उसको पता लग जाता है। तो ये आपके सामने कुछ जानकारी दी गई है, आप लोग पढ़ सकते हैं। जो महत्वपूर्ण थी वो हमने आपको ऐसे ही बता दी। अब इसमें आपको जैसे पूर्व संक्रियात्मक में याद रखना, वस्तु स्थायित्व, कभी भी आपसे पूछा जाए वस्तु स्थायित्व किस अवस्था में प्रदर्शित करने लगता है, तो आपका आंसर होगा पूर्व संक्रियात्मक अवस्था में। इसमें बालक आत्म केंद्रित होता है, मुख्य रूप से अपने से मतलब रखता है, अपने जो खरी करीबी लोग होते हैं उनसे मतलब रखता है। खेल सामाजिक हो जाते हैं और भाषा का प्रयोग करने लगता है। और पूर्व प्रत्यात्मक काल में क्या करता है कि भाषा का अधिकतम विकास इस काल में होता है। दो वर्ष में दो सौ शब्द इस प्रकार से करने लगता है। दो वर्ष का बालक एक दो शब्दों के वाक्य, तीन वर्ष का बालक आठ दस शब्दों के वाक्य बोलने लगता है। और इस अवस्था में बालक बलों बड़ों का अनुकरण करने लगता है। ये इंपॉर्टेंट है, क्यों कैसे वाले प्रश्न बालक कब पूछता है, पूर्व प्रत्यात्मक काल में। अंतःप्रज्ञ काल आता है, इसमें क्या होता है, बालक बिना किसी तार्किक विचार के मस्तिष्क द्वारा सूचना को ग्रहण करने लगता है, यानी कि तार्किक जो ना हो लेकिन इसके साथ मिली जुली हो उन चीज़ों को समझने लगता, सूचनाओं को ग्रहण करने लगता है, याद करने लगता है। बालक को हल्के भारी ज्ञान हो जाते हैं, हल्के और भारी का ज्ञान हो जाता है और चित्र के लुप्त भाग को बताने लगता है। ये चीज़ें इसके अंतर्गत आ जाती हैं। इसके बाद मूर्त संक्रियात्मक में विलोमीय या विलोमीयता आ जाती है और तार्किक गुणता भी आ जाती है। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, दोनों चीज़ें याद रखना है आपको। आरोही अवरोही क्रम में लगाने लगता है, सरल संक्रियाएं करने लगता है, अंतर समझने लगता है, कविता कहानी को याद करने लगता है, देखी गई घटनाओं का वर्णन सबसे इंपॉर्टेंट है, दैनिक क्रियाकलाप स्वयं करने लगता है और वस्तुओं का ज्ञान प्रत्यक्ष अवलोकन के द्वारा, यानी कि जो चीज़ आंखों से देखी है उसने उस चीज़ के बारे में वर्णन कर सकता है, समझ सकता है। ये मूर्त संक्रियात्मक के अंतर्गत आता है। आगनात्मक आगमनात्मक रूपांतरण, वर्गीकरण, ये इसके अंतर्गत मुख्य रूप से आते हैं। अंत में आता है हमारा अमूर्त संक्रियात्मक अवस्था। ये निगमनात्मक होती है। कैसी होती है? निगमनात्मक होती है। पढ़ लीजिएगा जल्दी से। पुरानी पीढ़ी के मूल्यों, तर्कों, व्यवहार की विश्लेषणात्मक व्याख्या प्रारंभ कर देता है। इसका निष्कर्ष निकालना, परिकल्पना करना, समस्या समाधान अधिक व्यवहारिक ढंग से करने लगता है। भविष्य के संबंध में विचार करने लगता है, भाव संभावनाओं के विषय में तर्क करने लगता है, अपने मित्रों के साथ अपने जीवन के बारे में चर्चा करने लगता है। ये अमूर्त संक्रियात्मक के अंतर्गत आता है, जो कि चौथी अवस्था थी। जीन पियाजे का संज्ञानात्मक विकास का सिद्धांत कंप्लीट हुआ। और याद रखिएगा, फिर से आपको बता रहे हैं, इक्यावन हज़ार वैकेंसी आ रही हैं दोस्तों। अच्छे से पूरी अपनी तैयारी करिए, अच्छे से सब कुछ समझिए। अगर आपको कोई भी डाउट हो तो तुरंत आप लोग हमसे संपर्क कर सकते हैं। आज की क्लास में इतना ही। चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा और अगर आपको कोई भी डाउट हो तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करना मत भूलिएगा। टेलीग्राम का लिंक भी नीचे दिया गया है, वहां पर भी आप लोग हमसे जुड़ सकते हैं। Thank you दोस्तों, गुड बाय, टेक केयर।